Yo what's going on guys, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग सभी कोई बढ़िया और खुश होंगे। तो गाइस आज हम लोग खेल रहे हैं दोबारा से आपका का favourite game G T A five. और गाइस gta five के अंदर आज हम लोग करने वाले हैं ब्रांड न्यू कार से रेसिंग। और मिस्टर चॉप जरा आप आगे जाइएगा मेरे, मैं आपको थोड़ा सा लीड दे देता हूँ, हर रेस में आप ही हार जाते हैं तो इस बार हम आपको आगे जाने देंगे।
फ्रॉस्ट भाई लेकिन वेपन तो आपने इनेबल करके रखा है भाई, आप तो मारोगे मेरे को।
अरे दोस्त बिल्कुल सही समझा तूने, लेकिन निकल जा निकल जा जा जा, जा अभी मौका है। लेकिन जब तक मैं गन बदल रहा हूँ तब तक भाग ले मुन्ना, क्योंकि एक बार गन मिल गया तो कर दूंगा तेरा ताता थुन्ना। ओ भाई ओ अरे अरे भाई साहब ठोक दिया भाई, अब बैकवर्ड ही चलाना पड़ेगा गाइस। इस इस, इस चॉप के बच्चे को आगे नहीं जाने दूंगा मैं। ये चल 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 चल। अरे नूबड़े आदमी क्या कर दिया इस गाड़ी के ऐसी की तैसी भाई, हवा में ही भाई साहब साथ छोड़ दिया इसने। लेकिन कोई बात नहीं guys, we gonna have to keep trying और हम लोग एक ना एक बार कर ही लेंगे। अरे भाई हट जाओ ना यार सामने से, गाड़ी अटका दिया यार चॉप तुमने भाई। ऑलराइट गाइस, अब हम लोग का टाइम है यहाँ पे फिर से जंप मारने का, क्योंकि चॉप ने भाई एक दो बार गिरा दिया अपन लोग को। लेकिन कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक रास्ता है दोस्तों और यहाँ पर गाड़ी अटक सकती है, तो हम लोगों को इसका भी ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन मिस्टर चॉप लगता है आपने ध्यान नहीं दिया और आप पानी में गिर गए।
फ्रॉस्ट भाई पानी में तो मैं गिरा हूं, लेकिन वादा करता हूँ एक दिन जरूर उठ कर वापस आऊंगा मैं।
अरे हाँ ठीक है भाई, तू एक दिन आते रही हो, तब तक हम लोग आगे निकलते हैं। ओके तो यहाँ पर गाइस एक और जबरदस्त जंप करनी है it seems like. तो इस बेंटली गाड़ी को यार मस्त कस्टमाइज करके अपन लोग इसी मौके के लिए तो आज लेकर के आए हैं इस पावन उत्सव पे। तो फटाफट से गाड़ी को करते हैं एक्सेलरेट और यहाँ पर करते हैं लैंड। और ओ भाई क्या लैंडिंग थी भाई। वैसे सच बोलूं तो गाइस ये गाड़ी बुलेट प्रूफ है, तो we don't have to worry कि कुछ भी हो जाए बस पानी में ना गिरे, क्योंकि वाटर प्रूफ गाड़ियां यार मार्केट में बनती नहीं है, उनको सबमरीन्स कहा जाता है। समझ गया चॉप?
फ्रॉस्ट भाई एक गाड़ी थी तो भाई अपन लोग के पास जो पानी के अंदर भी जाती थी।
अच्छा हाँ, एक्चुअली में गाइस अपन लोग के पास एक गाड़ी थी जो पानी के अंदर जाती थी। अच्छा हाँ, एक दो गाड़ी है जो भाई पानी के अंदर जाती है, लेकिन सारी गाड़ियां नहीं जाती। ओके, वो सिर्फ और सिर्फ जेम्स बॉन्ड वाली गाड़ियां ही जाती है गाइस। और राइट now it's time कि अपन लोग ऊपर जाए। चेक पॉइंट तो मिल गया रे दादा, लेकिन अभी आगे कैसे जाएंगे कोई बताएगा मेरे को? लगता है गाइस यहाँ पे जंप करना है जैसे हम लोगों को हमेशा ही करना रहता है। और ये चॉप लगता है पीछे ही रह गया। कोई बात नहीं गाइस, पीछे वाले लोगों को पीछे रहने देते हैं, अपन लोग चलते हैं आगे। एंड ब्रेक मारो भाई, बच गया। ऑलराइट गाइस, चेक पॉइंट एकदम नजरों के सामने है, लेकिन मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पर इन लोगों ने कुछ ना कुछ ट्विस्ट लगाया है। Let's see, देखते हैं क्या होता है। ओ भाई साहब, गाड़ी ने तो एक बार में यार यहाँ पे पार कर लिया, लेकिन भाई दिक्कत हो सकती थी। वो तो भगवान का लाख लाख शुक्र है कि अपन लोग को दिक्कत नहीं हुई। ऑलराइट गाइस, मेरे को पता चल चुका है जाना कहाँ है। एक्चुअली मैं हम लोगों को सीधा जंप कर रहा था और मैं दो तीन बार इधर उधर जंप करके अपनी गाड़ी को पानी में फालतू का गिरा रहा था। लेकिन गाइस मेरे को पता चल गया कि ये भाई हम लोगों की परीक्षा है जिसको लीप ऑफ फेथ कहा जाता है। अरे भाई इतना जोर से लीप ऑफ फेथ नहीं लेना था कि सीधा अंडर वाटर चले गए भाई। मेरा बंदा भी गाड़ी छोड़ के निकल गया। भाई साहब क्या दिक्कत है भाई, तुम्हें ऑक्सीजन से पसंद नहीं है क्या तुम्हें? चलो कोई बात है गाइस, अपने को क्या, अपने को तो भाई आगे बढ़ने का है। एटलीस्ट इतना पता चल गया कि हड़बड़ी में गड़बड़ी दोस्त हमेशा होती है, चाहे आप अच्छी गाड़ी में बैठे हो या फिर ऑल्टो एट हंड्रेड में, चाहे आपको यार उड़ने वाली गाड़ी दे दे या फिर पानी के अंदर चलने वाली गलती करनी होगी तो आप कर ही लोगे। ऑलराइट, तो गाइस ये ट्विस्टेड वाला खिलाड़ी फिर से आ चुका है हमारे सामने। देखते हैं क्या हम लोग इस रैंप को इस बार भी पार कर पाते हैं उतनी आसानी से। अरे नहीं भाई, अरे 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 भाई भाई भाई, यहाँ पे तो घनघोर एक्सीडेंट हो गया यार। ये ऐसा कैसे हो गया गाइस? मेरे कैलकुलेशंस के हिसाब से तो हम लोगों को बहुत ही इजीली इस चीज को कंप्लीट कर लेना चाहिए था बिना किसी पसीना के।
फ्रॉस्ट भाई पसीना का भाई आप पसीना का कैसे इस्तेमाल लगा रहे हो भाई?
अरे बिना पसीना निकाले ब्रो, मेरा कहने का मतलब ये था, तुम शब्दों को छोड़ो भावनाओं को पकड़ो मेरे दोस्त। तुम्हें कब से समझाता हूँ, रेसर बनने के लिए एक ही चीज इंपॉर्टेंट होती है और वो है पेशेंस और दिमाग, ठीक है? दोनों ही चीज तुम्हारे अंदर नहीं है। तुम्हें जब भी सुबह में बाथरूम जाना रहता है तुम दरवाजा तोड़ के एंट्री मारते हो, मतलब इंतजार कर लेते मेरा भी काम कंप्लीट हो जाता, हम दोनों अपना काम कंप्लीट करके खुशी खुशी घर वापस जाते। लेकिन नहीं, तुमने हमेशा गलत रास्ता ही चूज करना है। क्यों चॉप?
फ्रॉस्ट भाई देखो भाई, आप एक कुत्ते को सुसु जाना है तो भाई जाना है। अब मैं ऐसा मतलब पालतू कुत्ता नहीं हूँ भाई, मैं रोड पे नहीं सुसु करने जाऊंगा, मेरा भी कोई इज्जत है, समझ गए?
हाँ तो मेरे दोस्त सुलभ शौचालय का इस्तेमाल करो यार, सरकार ने इतनी अच्छी व्यवस्था करवाई है।
फ्रॉस्ट भाई सुलभ शौचालय के बारे में तो मेरे को बुलवाना भी मत, वो लोग भाई कुत्ता टैक्स बोल करके दस रुपया ज्यादा लेते हैं मेरे तो भाई बहुत दुनिया में दिक्कत है भाई, इसीलिए मेरे को आपका दरवाजा तोड़ना पड़ता है फ्रॉस्ट भाई।
अरे दोस्त तू उठेगा लेट, मेरे को बाथरूम भी नहीं जाने देता है। चलो कोई बात नहीं गाइस, हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, अपनी दर्द भरी कथा आपको कभी और सुनाएंगे। अभी के लिए गाइस अपन लोग आगे बढ़ते हैं। अरे दोस्त यहाँ पे क्या है? अरे बता तो देते भाई, आसमान की ऊंचाइयों में लहरा दिया बिना बोले भाई साहब। अच्छा उधर जाना है। ऑल राइट गाइस, पता तो चल चुका है लेकिन बहुत लेट पता चला है, तो इसलिए रिस्पॉन नाम की चिड़िया का इस्तेमाल करते हुए हम लोग एक और बार ट्राई मारेंगे। इस बार भाई होपफुली शार्क से भरे हुए समुद्र में हमारा नाश्ता ना बन जाए। चलो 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 चलो, यस हो गया। नहीं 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 हुआ भाई, एक इंच से बच गया भाई, इस बार तो हो जाना चाहिए था भाई साहब। ये थोड़ा लोचा चल रहा है गाइस, इसको थोड़ा सा अच्छे से करना पड़ेगा। ऑलराइट इधर ब्रेक मार दो, बहुत इजी, एकदम लैंड करके मक्खन लैंडिंग होगा इस बार, देखना। अरे मक्खन बोल के चूना लगा के चला गया भाई।
फ्रॉस्ट भाई आप लगा रहे हो भाई, मैं तो कुछ बोल भी नहीं रहा हूँ यहाँ पे, मैं तो आराम से अपना भाई चेक पॉइंट ले रहा हूँ।
अबे दोस्त तू भी आ, तेरे को भी पता चलेगा यहाँ पे कितना ज्यादा घनघोर परीक्षा लिया जा रहा है हमारे पेशेंस का। लेकिन इस बार हम लोग हार नहीं मानेंगे दोस्तों। मेरे को अब पता चल चुका है ब्रेक कहाँ मारना है। एक बार इंसान से गलती है होती है, दो बार इंसान से गलती होती है, लेकिन तीन तीन बार सिर्फ चॉप से गलती होती है।
फ्रॉस्ट भाई एक बात बताओ यार, रेस करते करते आप बीच बीच में मेरे बेइज्जती का को मार देते हो भाई, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है यार?
अबे भाई अभी तो इतना बड़ा स्पीच दिया कि तूने मेरा क्या कुछ नहीं बिगाड़ा है। पहले तो तूने बाथरूम का दरवाजा तोड़ दिया, ऊपर से कुंडी तोड़ दी, उसके बाद बाल्टी फोड़ दिया, मतलब पानी खत्म कर देता है तू।
फ्रॉस्ट भाई इतना तो कुछ मैंने किया भी नहीं, आप तो बड़ा चढ़ा के ऑडियंस को बता रहे हो। देखो गाइस मेरे को बस सुसु जाना रहता है, फ्रॉस्ट भाई वो भी नहीं करने देते हैं। बताओ यार मैं कहाँ पर जाऊँ भाई, सड़क पे जाऊँ, यही इज्जत है तुम्हारी चॉप the great की।
अरे भाई साहब अपने नाम के पीछे ग्रेट कहां से लगाया बे तूने? ये हक सिर्फ अलेक्जेंडर को है, समझ गया भाई साहब। देख रहे हो गाइस, अपने नाम के पीछे चॉप the great लगा रहा है, वो भी बिना पूछे।
फ्रॉस्ट भाई किससे पूछना है बताओ, आज पूछ के आता हूँ उसका लगा लेता हूँ।
वैसे पता मेरे को भी नहीं है भाई किससे पूछना होता है, लोग तुझे बुलाएंगे, समझ गया? ग्रेट नाम तेरे नाम के। तू क्या क्या है भाई आज तक तूने है, तेरे को ग्रेट किस लिए बुलाऊं मैं? भाई साहब सुबह सुबह आके भाई लोगों को परेशान करता है और अपने आप को ग्रेट बोलेगा।
फ्रॉस्ट भाई देखो अब आप ऐसे बोलोगे तो भाई मैं तो नूब बन जाऊंगा सबके सामने। देखो एक बार के लिए मेरे को चॉप the great बोल दो फ्रॉस्ट भाई, रेस में आपको जीतने दे दूंगा।
अबे चल बे, रेस तो मैं इससे भी जीतूंगा, गजब बात कर रहा है भाई। मतलब हमारे स्किल्स की बेइज्जती करोगे तुम? हाँ भाई मैंने इतनी मेहनत की गाइस, यहाँ पर इतना खून पसीना इज्जत सब बहा दिया इस रेस को जीतने के लिए, लेकिन भाई इस बंदे को देख लो तुम, मतलब ग्रेट बोलूंगा तभी रेस जीतने देगा। नहीं भाई नहीं बोलूंगा, जा मत जीतने दे, हिम्मत है तो मेरे से जीत के दिखा, तेरे को ओपन चैलेंज दे रहा हूं मैं।
फ्रॉस्टी भाई ऐसी बात आ गई, आपको पता है मैं नहीं जीत पाऊंगा, आप बहुत आगे निकल चुके हो, लेकिन कोई बात नहीं, मैं कोशिश करता हूँ भाई। अगर मैं ये रेस जीत गया तो आप ग्रेट बुला देना, ठीक है?
हाँ भाई चल, एक बार नहीं, आज के बाद जिंदगी में तेरा जब भी नाम लूंगा चॉप the great बोल के लूंगा, समझ गया?
फ्रॉस्टी भाई अगर आपको मेरा आइडिया पसंद आया तो ऑडियंस को बोलो ना कमेंट करके बोलने के लिए चॉप the great O P भाई। अगर ऑडियंस लोग कमेंट कर देंगे दस हजार लोग तो फिर आपको बुलाना होगा भाई।
हाँ ठीक है चल भाई, अब इतना डिमांड करेगा तो ठीक है। गाइस आप लोगों ने सुन लिया भाई, कर देना बेचारे के लिए, बहुत बहुत ज्यादा विनती कर रहा है यार, बहुत दिल में दर्द है इस बेचारे के, इस दर्द को समझिए और फटाफट से कमेंट करिए। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ही देना भाई, उसके बगल में ऊपर नीचे कहीं पे होगा वो लाल कलर का चमचमाता हुआ बटन। अरे ये मैप स्माइल का है मार रहा है भाई, लगता है इसको खुशी बहुत ज्यादा हो रहा है कि अपन लोग यहाँ पर रेस में इतना ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। बट वरी not guys, क्योंकि स्ट्रगल बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएगा। अरे भाई साहब समुंदर में रेसिंग हो गया गाइस, ओ भाई लहरों के बीच से जाएंगे अपन लोग, कम ऑन, हमें नहीं पकड़ पाएगी ये सुनामी की बड़ी बड़ी लहरें। ये गाड़ी को यार बहुत ही सोच समझ करके डिजाइन किया गया है हर किस्म की चुनौतियों से लड़ने के लिए। और सच बोलूं तो गाइस ये ये इनके सामने कुछ भी नहीं है। ये सब मैं चौथी में करता था, पानी के बीच से गाड़ी चला देना भाई सब। ये देखो अभी देखो तुम तुम देखो गाइस कैसे लहरों को चीरते हुए जाएंगे, एकदम नौका पार करके आएंगे। अरे अरे लहरें बहा दिया, अरे रुको, ओ भाई इंजन में पानी भर जाएगा, बॉस बहुत मारेगा मेरे को।
फ्रॉस्टी भाई अभी सब पानी का पानी और दूध का दूध हो गया भाई।
अबे पानी का पानी नहीं और तेल का तेल होता है, समझ गया? गाड़ी तो दूध से चलाता है क्या नूबड़े आदमी। चलो गाइस अपन लोग पहुंच चुके हैं किसी तरीके से अपनी ऐसी तैसी करवा करके यहाँ तक। और ये रास्ता तो भाई देखने में ही बहुत ही ज्यादा खूंखार नजर आ रहा है, पता नहीं इसको कंप्लीट करने में मेरे चार बरस लगेंगे या पांच बरस। लेकिन गाइस आप तो जानते ही यार, फ्रॉस्टी भाई से भाई कोई भी चीज बच नहीं पाती है। अरे अरे गाड़ी फिसल गई यार, बच नहीं पाती है ये समझा था, लेकिन चिपका भी नहीं पाता हूँ ये पहली बार देख रहा हूँ। चलो कोई बात नहीं गाइस, एक और अटेम्प्ट मारते हैं। ऐसी छोटी मोटी चीजों से यार हम लोगों को डर के हार नहीं माननी चाहिए गाइस। लेकिन ये पानी में गिर जाता है बंदा तो हार मानने का मन करता है यार, कैसे करूं मैं इसको तो करना गाइस। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ते जा रहा हूं वैसे वैसे और इम्पॉसिबल दिखाई देते जा रहा है। एक तो ये पूरा का पूरा टेढ़ा बना दिया है इन लोगों ने, गाड़ी भाई साहब ऊपर चढ़ने का नाम नहीं ले रही है गाइस, ग्रिप ही नहीं हो रहा है। ऊपर से जब भी मैं कोशिश कर रहा हूँ इस गाड़ी को भाई आराम से आगे निकालने का, तब ये नीचे चली जाती है। बहुत ही ज्यादा दर्द है भाई लाइफ में, इसका कुछ ना कुछ तो गाइस करना पड़ेगा। लेकिन कोई बात नहीं, आप हार नहीं मानो, आपका फ्रॉस्टी भाई है ना, आपको बस सिट बैक एंड रिलैक्स करना है दोस्तों, क्योंकि जो भी आंसर होता है लाइफ के सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चंस का, उनका सॉल्यूशन भाई हम ही लोग ढूंढते हैं, है ना चॉप?
फ्रॉस्टी भाई आप और मैं, आप और दोनों की जोड़ी भाई सबसे ग्रेट भाई, आप लोग के सामने पानी कम चाहे बाकी लोग।
हाँ भाई वही ये gta रेसेस वाली ये चीज कभी नहीं समझ पाएंगे। और ये देखो भाई मैंने चाहे तीन बार हारा, चार बार हारा, लेकिन एक बार मैं जाकर के सही चीज, अरे नहीं लास्ट में मर गया। ओ भाई निकलो गाइस, स्विमिंग मोड एक्टिवेट करना पड़ेगा यहाँ पर, अब इसके अलावा और कोई भी ऑप्शन नहीं है। जल्दी भागो भैंस क्या कभी, अबे नहीं मार दिया। अरे यार थोड़ा तो कदर कर लेते भाई, मतलब पूरा मजाक उड़ा दिया यार इन लोगों ने। ऑल राइट गाइस, तो बहुत ही चुनौतियों के बाद अपन लोग पहुंच ही चुके हैं भाई फिनिश लाइन एकदम बगल में। मजाक भी नहीं कर रहा हूं मैं, सिर्फ और सिर्फ उन्नीस चेक पॉइंट वाली रेस थी, लेकिन पसीने छूट गए भाई। और गाइस अब टाइम है हमारे फाइनल ऑब्स्टिकल का।
फ्रॉस्टी भाई कंट्रोल भाई कंट्रोल, आपके एकदम आवाज में दर्द दिखाई दे रहा है भाई, क्या हुआ इस रेस में, बहुत टॉर्चर कर दिया क्या आपको?
अरे दोस्त क्या बताऊं, कभी कभार गुस्सा यार निकल ही जाता है। वो क्या है कि ये टाइट रोप देख करके मेरा खून उबल गया गाइस, देख रहे हो, इसको तो पैदल ही करना पड़ेगा यार। You know what, I am not even gonna try man, let's just do it पैदल, ठीक है पैदल ही करते हैं। ओके तो गाइस हम लोग कंधे पे लिए हुए रॉकेट लॉन्चर भाग रहे हैं छोटे मोटे पैरों से आगे की तरफ, और लगता है अगर इस छेद में नहीं गिरा तो मंजिल तक जरूर पहुंच ही जाऊंगा। और आप लोग देख ही सकते हो कि फिनिश लाइन हमारी नजरों के सामने है, लेकिन उस फिनिश लाइन तक पहुंचने में गाइस थोड़ा सा कसरत करना पड़ेगा। वो क्या है, लाइफ में कोई भी चीज आसानी से नहीं हाथ में आती, चाहे वो फिनिश लाइन है या फिर चॉप, ठीक है, मतलब दोनों को ही पाने में बहुत मुश्किल लगता है, समझ गए।
फ्रॉस्टी भाई आप इतना बड़ा अच्छा बात बोल दिया भाई, आप मेरे बारे में मेरा दिल जीत लिया। जाओ सारे की सारी गलती आपकी माफ कर दी भाई, बस चिंटू भाई को इस वाले रेस का भी पैसा भेज देना, ठीक है?
हाँ भाई उसका टेंशन मतलब ऑलरेडी मैंने बता दिया है रेसर को कहां पैसा भेजना है। Alright guys, so that was it for today's video. I will see you in the next one. Thanks for watching and stay frosty.